नमस्ते फ्रेंड्स, इस तरह के जो ढक्कन होते हैं हम आखिरकार जो होता है अगर यूज में नहीं आते हैं तो इसको हम फेंक देते हैं। तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही उपयोगी है और तो अगर ये वीडियो आप देख लेंगे तो फिर इसको आप फेंकेंगे नहीं।
Hi everyone, welcome back to my channel Pushpa Singh all in one channel. आशा करती हूँ कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। लेकिन हाँ, अगर उससे पहले आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ऑल पर क्लिक कर दीजिए, क्योंकि इस तरह के कंटेंट जो होते हैं मेरे चैनल पे आते रहते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं।
इस तरह के जो ढक्कन होते हैं, ये जो पेप्सी की जो ढक्कन आप देख रहे हैं या ये जो बड़े वाले जो देख रहे हैं, तो इस तरह के जो ढक्कन होते हैं या टिफ़िन होती है प्लास्टिक की, हम कहीं जाते हैं अगर खाना पैक कराते हैं तो इस तरह की मिल जाती है, या कोई मिठाई वगैरह मंगाते हैं तो मिल जाती है। तो इसका उपयोग बहुत ही अच्छा मैं बताऊंगी। तो ये जो फेविक्विक देख रहे हैं, इस तरह की पाँच रुपये की बस आती है और पाँच रुपये में आपका बहुत ही अच्छा काम जो है ये बन जाएगा और कोई इसमें ज़्यादा कॉस्ट नहीं लगेगा, कोई भी ज़्यादा एफर्ट नहीं डालना है, बस सिंपल सा काम करना है। फेविक्विक को इस तरह से चारों ओर से आपको लगाना है, लुक एट this, और इस तरह से थोड़ा सा ज़्यादा ही करिएगा क्योंकि, और इसको हमें ये जो ढक्कन देख रहे हैं इसके ऊपर बीचों बीच में इसको प्रेस करना है इस तरह से। तो जितने अगर हैं इस तरह से आप जितने लीड हैं उतने इस तरह से आप इसको लगा सकते हैं। तो इसको एज ए हम लीड के तौर पे यूज करेंगे, कोई भी चीज़ ढकने उकने का जो होता है। और अक्सर हमारे जो फ्रिज होते हैं उसमें हम बहुत सारे ऐसे आइटम रखते हैं जो सारी हमारे किचन के बर्तन जो है वो ढकने में ही चली जाती है। तो इस तरह से जैसे मैंने ये थोड़ा सा, मैंने आज सब्ज़ी बनाई थी तो थोड़ी आलू अधिक हो गई थी तो उसको मैंने थोड़ा सा रख दिया है सुबह के लिए। और ये लहसुन मैंने छीला है, ये मेरे टिफ़िन ही है। तो इसको मैं, उसको जो मैंने बनाया है इस तरह से इसको मैं ढकूँगी। तो इस तरह से जो है ढकने से हमारा काम बहुत ही आसानी से हो जाएगा और जो खाना है या जो भी हम सब्ज़ी बच गई उसको ढक सकते हैं, जितने चाहें उतने आप लिड बना के इसको रख सकते हैं। तो एक दूसरे में जो है उसकी स्मेल आपस में जुड़ेगी नहीं और इस तरह से हमारा जो है खाना जो है वो सेफ रहेगा। और हाँ, ज़्यादा दिन अगर हो जाए तो इसको आप चेंज करके दूसरा बना सकते हैं। तो ये बहुत ही हेल्पफुल है और इस तरह से आप काफ़ी जो है कुछ इस तरह से लिड बना करके आप रख सकते हैं। तो कमेंट ज़रूर करिएगा कि कैसा है।
और उसके बाद ये फिर मैं चाकू गरम कर रही हूँ, थोड़ा सा बस मुझे गरम करना है और इसका भी बहुत ही अच्छा उपयोग मैं करूँगी। और आपको यही लगेगा कि हाँ शायद ये सब चीज़ें, ये सब ट्रिक वगैरह जो हैं हमें पहले पता होती तो हम अपने जो ढक्कन हैं या जो भी चीज़ें हम बिना सोचे समझे फेंक देते हैं तो उसको हमें फेंकना नहीं पड़ेगा और अब हम भी इस तरह से करेंगे और अपने घर के कामों में यूज करेंगे। तो इस तरह के जो जो ढक्कन मैंने अभी बताए हैं तो एक ढक्कन इस तरह से गोल गोल इस तरह से आपको चाकू की सहायता से गोल बनाना है, या तो कोई स्केच वगैरह से आप उसका सिंबल बना सकते हैं या चाकू की सहायता से ही आप उसको जो है उसको कट कर सकते हैं। गोल में करना है, बीचों बीच में करना है, बहुत आसानी से हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। और लेकिन ध्यान से करना है क्योंकि हाथ वगैरह चाकू गर्म है, हल्के हाथों से ही इसको सर्किल में बनाना है। और सबसे अच्छा सर्किल जो वही है, स्केच वगैरह आप अगर ले लेते हैं उस तरह से अगर बना देते हैं तो आपका जो है ये बन जाएगा। तो देखिए मैं अपने हाथ से ही थोड़ा सा इसे आइडिया लेके मैंने किया और ये हो गया। तो इसका बहुत ही अच्छा उपयोग, बहुत ही बेनिफिट ये देने वाला है और ये बहुत ही काम का है क्योंकि हमारे घर में ये आई थिंक सब कोई ये यूज करता है और इस तरह से तो ये बहुत ही उपयोगी है। और फिर चाकू की सहायता से इसको थोड़ा सा हम रब कर देंगे, जो थोड़ा बहुत ये निकले होंगे तो ये निकल जाएंगे और जो हाथ वगैरह में है वो नहीं लगेगा। तो इस तरह से है, देखिए ये जो है ये मैंने होल जो है बना दिया है और मुझे जैसा लग रहा है कि थोड़ा और मुझे होल करना पड़ेगा, लेकिन मैं पहले चेक करती हूँ। तो ये जो ओखली देख रहे हैं हम इसी में इसको use करेंगे, क्योंकि कभी-कभी होता है जब भी हम कुछ कूटते हैं तो उसके जो है छींटे चारों तरफ जाते हैं, स्लैब पे जाते हैं या जो भी हम कपड़ा रखते हैं उस पे जाते हैं, कपड़े पहने रहते हैं उस पे छींटे जाते हैं, तो काफ़ी दिक्कत होती है और काफ़ी फिर सफाई का जो है जो झंझट हो जाता है। तो इस तरह से इसको होल करके और इस तरह से हम इसको कूटेंगे तो हमारा जो, जो उसमें से जो निकलता है बाहर वो निकलेगा नहीं, अंदर ही रह जाएगा और हमारा काम जो है बहुत ही आसानी से हो जाएगा। तो मुझे लगा कि मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा और मुझे करना पड़ेगा, बट मैं आपको करके दिखा रही हूँ। तो इस तरह से देखिए कितना अच्छे से ये प्रेस हो गया है और इस तरह से चारों ओर से यहाँ पे मैं आंवले की चटनी बना रही हूँ इसी में करके। तो क्योंकि मुझे वीडियो बनाना था तो इस व-, इसी वजह से मैंने कभी-कभी मैं मिक्सी में भी बना देती हूँ। तो बस मैं वीडियो की वजह से मैंने यहाँ पे दो आंवले लिए हैं और जो भी उसमें नमक है, लहसुन है, मिर्चा है करके और धनिया पत्ती को करके मैं इसमें कर रही हूँ। तो जो इसके छींटे होते हैं वो चारों तरफ जाते हैं। तो इस तरह से जो आप डल, इस तरह से लगा करके करेंगे तो जो ये लीड है उसी पे रह जाएगा और हमारे कपड़े नहीं ख़राब होंगे। आसपास के एरिया को आप देख सकते हैं कि कितना ये क्लीन है। और इस तरह से चारों ओर घुमा घुमा के जितना आपको कूटना है आप उसको कूट सकते हैं और बहुत ही ईजिली तरीके से आपका ये काम जो है वो हो जाएगा। तो है ना अच्छा तरीका। और इस तरह से तो फिर उसके बाद देख सकते हैं ये जो पानी है, जो आंवले का पानी जो छींटा वगैरह है, देखिए इसी में रह गया है, चारों ओर रह गया है और बाहर नहीं निकला है। तो अब इसको जो है हम अब बाहर निकालेंगे, फिर इसको मैं धुल के भी दिखाती हूँ कि बहुत ही इजी है ये धुलना और बहुत ही आसानी से जो है हमारा काम हो जाएगा। तो हमारी ये चटनी लगभग बन गई है और इसको मैं अब निकाल के आपको दिखाती हूँ। इस तरह के जो kitchentipps और ट्रिक्स होते हैं हमारे घर के लिए बहुत ही उपयोगी होते हैं और जब थोड़ी सी बस आइडिया मिल जाता है तो हमें थोड़ा सा काम करने में भी अच्छा लगता है और हमारे काम भी जो है वो चुटकियों में हो जाते हैं। तो ये बहुत ही बेनिफिट है और इस तरह के जो है आप उसको करके रख सकते हैं। तो बस धुल करके, धुल धुल करके, सुखा करके फिर आप उसी में उसी तरह करके रख सकते हैं। तो इस तरह से बहुत ही बेनिफिट होता है ये सब चीज़ें जो हमारे घर में जो बेस्ट यूज पड़ी हुई हैं, बेस्ट सामान पड़े हुए हैं, तो उसका हम अच्छे से उपयोग किस तरह से कर सकते हैं। तो आशा करती हूँ कि वीडियो आप लोग को काफ़ी अच्छा लगा होगा और अगर ज़रा सा भी पसंद आया होगा तो अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ इसे ज़रूर आप लोग शेयर करिए ताकि वो भी इस चीज़ों का फ़ायदा जो है वो उठा सकें। तो ज़रा सा भी अगर आपको पसंद आया होगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो देखिए इस तरह से फिर धुल के सुखा करके आप इस तरह से इसको रख भी सकते हैं। और चींटी वगैरह कुछ भी होते हैं बरसात वगैरह में या ठंडक के मौसम में, तो कोई भी चीज़ उसमें जाएगा नहीं और आपका जो ओखली है वो सेफ रहेगा। तो इस तरह से आप चाहें तो एक्स्ट्रा बना करके भी रख सकते हैं और इस तरह से आप अपने घर में इसको यूज कर सकते हैं। तो चलिए फिर, फिर किसी वीडियो के साथ फिर मिलती हूँ और अपने राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। तो okay, bye bye and take care, love you all.